कक्षा आठ गणित प्रश्नावली तीन है चतुर्भुजों को समझना, इसकी जो प्रश्नावली है तीन पॉइंट दो, जिसको इस वीडियो में हम सोल्व करेंगे। तो चतुर्भुजों को समझना, इसकी जो तीन पॉइंट एक प्रश्नावली उसको हमने पहले ही सोल्व कर लिया। इस वीडियो में हम तीन पॉइंट दो प्रश्नावली के जो क्वेश्चन है और उसका जो बेसिक इंट्रोडक्शन है वो हम इसमें देखने वाले हैं। इससे पहले वाला जो वीडियो आपको मिल जाएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में और अपना जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर, तो आप वहाँ जाकर वो पहला तीन पॉइंट एक वाला वीडियो भी देख सकते हैं। तो आइए तीन पॉइंट दो को इस वीडियो में हम सोल्व करते हैं और इसका जो बेसिक इंट्रोडक्शन है वो आपको सबसे पहले दे देते हैं। तीन पॉइंट दो के जितने भी सवाल हैं इन सभी को हम इस वीडियो में सोल्व करेंगे। ये छः ही सवाल है और छः ही सवालों को इस वीडियो में हम देखेंगे। इससे पहले इसका जो बेसिक है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें हम बहुभुज के बाह्य कोणों की माप का जो पहला टॉपिक है वो देखेंगे। एक बहुभुज के बाह्य कोणों का माप क्या होता है? तो कोई भी बहुभुज होता है उसके बाहर बाहर के जितने भी कोण होते हैं उनको हम बाह्य कोण कहते हैं। जैसे एक वाली आकृति ये बन रही है, इसमें इसके बाहर जितने भी कोण बन रहे हैं, अभी बाह्य कोण होता है क्या है वो देख लेते हैं। जैसे हमारा ये एक त्रिभुज है, अब त्रिभुज की किसी भी एक भुजा को जब हम आगे बढ़ाएंगे तो इसके बाहर की ओर जो कोण बनेगा उसको हम बाह्य कोण कहते हैं। मान लो इस भुजा को आगे बढ़ाएं तो ये वाला बाहर कोण बनेगा तो उसको हम बाह्य कोण कहेंगे। इस भुजा को आगे बढ़ाओ तो ये बाहर कोण बन रहा है तो इसको हम बाह्य कोण कहते हैं। या फिर इस भुजा को आगे बढ़ाओ तो इधर का जो कोण बनेगा उसको हम बाह्य कोण कहते हैं। तो बाहर बाहर के जितने भी कोण बनेंगे, ये बाहर वाले कोण, इनको हम जोड़ेंगे और इनका योगफल हम ज्ञात करेंगे। तो किसी बहुभुज के बाह्य कोणों का जो माप है, मापों का योग है वो कितना होता है वो इस वीडियो में हम देखेंगे पहले और फिर इसके सवाल भी हम सॉल्व करेंगे। तो किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का जो मापों का योग होता है वो हमेशा फिक्स होता है, उसको हम फिक्स तौर पे आपको याद रखना है। वो कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो एक बहुभुज के बाह्य कोणों की मापों का योग हमेशा कितना आएगा, 360 डिग्री आएगा, ये ध्यान रखना है। तो ये दे रखा हमें पहला जो इसमें आपको याद रखने वाली चीज़ कि किसी बहुभुज के बाह्य कोणों के मापों का योग कितना होता है, 360 डिग्री होता है। जैसे एक उदाहरण है, इसको हम सोल्व करते हैं। अब आकृति 3.3 में माप x ज्ञात करना है, यानी कि एक 3.3 आकृति है, इसमें ये एक चार भुजा वाली आकृति है, इसको हम चतुर्भुज कहते हैं। इस चतुर्भुज के तीन कोणों का माप दे रखा है, ये 90 डिग्री है, ये बाहर वाला कोण है, ये 50 डिग्री है, ये 110 डिग्री है। आपको ये x मान ज्ञात करना है। तो ये मान ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके चारों ही बाहर के कोणों को जोड़ेंगे और इनकी जोड़ कितनी दे रखी है हमें, हमें पता है कि किसी भी बहुभुज के बाहर के जितने भी कोण होते हैं उनकी जोड़ हमेशा 360 डिग्री ही आती है। तो बाह्य कोण का माप हमेशा जो योग होगी वो 360 डिग्री ही होगी। तो चाहे वो आपके त्रिभुज हो, चाहे आपका वो चतुर्भुज हो, चाहे वो आपका पंचभुज हो, सभी के बाहर के कोणों की जोड़ हमेशा कितनी आएगी, 360 ही आएगी। पंचभुज हो या षटभुज हो, सभी के बाह्य कोणों का माप हमेशा 360 डिग्री ही आता है।
तो ये इसमें 360 डिग्री इन चारों कोणों की जोड़ जो करेंगे वो 90 की, 50 की, 110 की और इस x की, इन चारों कोणों की जोड़ करेंगे तो इसकी जो जोड़ है वो कितनी आएगी, 360 डिग्री आएगी। तो हम इसकी जोड़ कर लेंगे। आ, किसी बाही बहुभुज के बाह्य कोणों के मापों का योग बराबर कितना होता है, 360 डिग्री। तो इसके बाहर के कोण कितने, चार कोण हैं। एक तो हम x को जोड़ेंगे, x 90, 50 और 110, इन तीनों को जोड़ेंगे तो ये x, ये 50, 90 और ये हमारा 110। तो इसमें 50, 90 और 110 तीनों को तो आपस में जोड़ लेंगे, x इसमें जुड़ेगा नहीं तो इसको हम अलग से लिख लेंगे। तो 50, 90 और 110 की जोड़ करेंगे तो ये कितना आएगा आपके 250 आ जाएगा और प्लस में लिखेंगे x, और बराबर में कितना आएगा, सभी कोणों की जो जोड़ है बाहर के वो 360 डिग्री होती है, तो ये हो जाएगा x प्लस दो सौ पचास बराबर 360। हमें x का मान ज्ञात करना है तो हमने दूसरी प्रश्नावली में पक्षांतरण विधि से इसको हल करना सीखा था कि इस 250 को हम यहाँ से हटाएंगे, प्लस के 250 इधर आएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, तो x बराबर कितना आएगा 360 माइनस 250। अब 360 में से 250 को घटा लेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा हमारा 110 डिग्री आ जाएगा। इस प्रकार से इस वाले सवाल को हम इस प्रकार से सोल्व करेंगे ताकि इसका x का मान आप आसानी से निकाल पाएंगे। अगला सवाल देखते हैं। इसमें अगला सवाल जो है हमारा ये क्वेश्चन नंबर उदाहरण नंबर दो है। ये उदाहरण नंबर दो है कि एक समबहुभुज में भुजाओं की संख्या ज्ञात करनी है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप आपको दे रखा है 45 डिग्री। तो इसके लिए आपको एक सूत्र बना लेना है इसमें, जैसे सभी बाह्य कोणों की माप का योग तो कितना होता है 360 डिग्री होती है, इसमें कितना होता है 360 डिग्री होती है, मतलब समबहुभुज है तो समबहुभुज में इसकी सभी भुजाएं क्या होगी, समान होगी, तो सभी कोण भी इसके क्या होंगे, समान होंगे। तो कोई सी भी आकृति, जैसे ये त्रिभुज है, त्रिभुज की मान लो तीनों भुजाएं बराबर है तो उसके तीनों कोण भी क्या होंगे, बराबर होंगे। चतुर्भुज है जिसकी चारों भुजाएं बराबर हैं, जब चारों भुजाएं बराबर है तो उसके चारों कोण भी बराबर होंगे। तो किसी समबहुभुज के जो भुजाओं की संख्या ज्ञात करनी हो तो उसमें क्या करते हैं, टोटल जो योग होता है उसमें हम प्रत्येक बाह्य कोण का भाग दे देते हैं। तो <clears throat> एक सूत्र आपको इसमें याद रखना है विशेष तौर पे, समबहुभुज में भुजाओं की संख्या, समबहुभुज, समबहुभुज में भुजाएं कितनी भुजाएं होगी, तो हम क्या करेंगे 360 में किसका भाग दे देंगे, हम बाह्य कोण का माप, एक बाह्य कोण का भाग दे देंगे, एक बाह्य कोण का भाग दे देंगे। तो एक बाह्य कोण कितना है, जो प्रत्येक बाह्य कोण है वो 45 का है, तो उसमें हम बाह्य कोण का भाग दे देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, समबहुभुज में भुजाओं की संख्या बराबर या फिर इसमें बाह्य कोण की भुजाओं की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, 360 डिग्री बटे एक बाह्य कोण हो जाएगा। तो 360 तो ऊपर आएंगे और एक बाह्य कोण कितना है 45 डिग्री है, तो इसमें हम 45 का भाग लगा देंगे। तो 45 और 360 को काटेंगे, इसको हम चाहे तो 15 के पारे से काट लेते, ठीक है, 15 के पारे से काटेंगे तो 36 कटेगा, 15 दूनी 30, 6 कटेंगे 60 हो जाएंगे, तो 15 चौक 60 हो जाएगा। बटे में ये 45 कटेगा तीन बार, पंद्रह तीन पैंतालीस, चौबीस में तीन का भाग देंगे तो वो आठ बार कटेगा। तो ऐसे इसमें भुजाओं की संख्या कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी। जब भी आपको भुजाओं की संख्या ज्ञात करनी हो तो टोटल जो कोण है 360 डिग्री, उसमें प्रत्येक बहिष्कोण का भाग दे देंगे तो भुजाओं की संख्या आ जाएगी। या फिर प्रत्येक बाह्य कोण ज्ञात करना हो तो आप क्या करेंगे, टोटल जो कोण दे रखा है 360 डिग्री, इसी में मान लो भुजाओं की संख्या का भाग दे देंगे। जैसे सभी भुजाएं इसमें बराबर हैं, आठ भुजाएं, आठ ही भुजा बराबर हैं। अगर हम आठ का भाग देंगे तो प्रत्येक इसका बाह्य कोण कितना आएगा, 45 डिग्री आएगा। आठ का भाग देंगे तो आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस बचेंगे फिर इसमें चार, चालीस हो जाएगा, आठों पंजे चालीस, तो पैंतालीस डिग्री इसका प्रत्येक बाह्य कोण आ जाएगा। तो ऐसे हम आपको इसमें कोण निकालना सिखाएंगे। तो अगला सवाल हम देख लेते हैं इसमें, ये तो अपना दूसरा उदाहरण था। क्वेश्चन नंबर हम एक देखते हैं, तीन पॉइंट एक प्रश्नावली का जो हमारा सवाल नंबर एक है उसको हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। ये अपना सवाल नंबर एक, निम्नलिखित आकृतियाँ तीन पॉइंट दो प्रश्नावली है, इसका सवाल नंबर एक सॉल्व करते हैं। निम्नलिखित आकृतियों में x का मान आपको ज्ञात करना है। तो इसमें x का मान ज्ञात करने के लिए ये एक त्रिभुज दिखाई दे रहा है, तो त्रिभुज के हम क्या करेंगे, इन दो कोणों को जोड़ेंगे, मतलब तीनों ही कोणों को जोड़ेंगे बाहर के, और तीनों ही कोणों की जोड़ जो आती है बाहर वाले वो 360 डिग्री आती है। बहिष्कोणों का योग हमेशा 360 डिग्री ही होता है। तो इसमें हम इसके बाह्य कोणों का योग बराबर कितना हो जाएगा, इसमें आपका कोण x प्लस बाह्य कोण 125 प्लस दूसरा बाह्य कोण 125 बराबर सभी बाह्य कोणों के मापों का जो योग है वो कितना होता है, 360 डिग्री। इन दोनों को जोड़ कर लेंगे तो ये हो जाएगा x कोण x प्लस 125 और 125 कितना हो जाएगा, 250 बराबर 360। अभी हमने ऊपर इस पहले उदाहरण को सोल्व किया था कि ये 250 x प्लस 250 बराबर 360, यानी कि x बराबर 360 माइनस 250 कितना बचेगा, 110। तो यही सेम आपका इसमें बचेगा 250। तो कोण x बराबर 360 माइनस 250, तो कोण x बराबर कितना बचेगा आपके 110 डिग्री। तो ये जो बाहर का कोण है वो कितना आ जाएगा आपके 110 डिग्री आ जाएगा। इसी प्रकार से ये वाला जो सवाल है उसमें हम सॉल्व करेंगे। इसके जितने भी बाहर के कोण हैं इन सभी को हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे।
इस वाले आकृति में आपको इसमें दो कोण तो दे रखे हैं साफ साफ, लेकिन दो कोण इसमें नहीं दे रखे हैं। तो इसमें हम इनको थोड़ा सा समझेंगे ये कि जब भी इस प्रकार की आकृति आपको दिखाई दे और आपके ये वाला जो शेप दिखाई दे तो इसका मतलब ये कितने डिग्री का कोण है, वो नब्बे डिग्री का कोण है। तो ये कोण साफ साफ नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन ये वाला कोण हमारा कितने का है, नब्बे का कोण। तो इसको हम लिख लेंगे यहाँ पे नब्बे डिग्री। ये एक सीधी रेखा के एक तरफ जो कोण है वो नब्बे का दे रखा है और टोटल कोण एक सौ अस्सी का होता है, तो दूसरी तरफ भी कितने का कोण होगा, वो नब्बे के कोण होगा। तो ये अगर इधर नब्बे का कोण है तो ये बाहर भी कितना होगा, नब्बे डिग्री का ही कोण होगा। तो ये दो कोण हमने यहाँ पे लिख लिए, ये नब्बे नब्बे के, तो दो कोण नब्बे के हैं, एक सत्तर का एक साठ का है। तो बचा हुआ जो लास्ट कोण इसको हम ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको लाइन लिखनी है कि बहुभुज के सभी बहिष्कोणों का योग बराबर 360 डिग्री होता है। तो बहुभुज, तो किसी भी बहुभुज के सभी बाह्य कोणों के मापों का योग कितना होता है, 360 डिग्री। इनके बाहर बाहर के जितने भी कोण हैं इन सभी को जोड़ेंगे तो इनका जो जोड़ है वो कितना आएगा आपके 360 डिग्री आएगा। तो हम शुरुआत करते हैं यहाँ से, ये है एक्स है तो ये कोण लिखेंगे हम एक्स प्लस ये कितना है नब्बे डिग्री, तो नब्बे प्लस नब्बे के बाद में साठ, साठ के बाद में वापस नब्बे, नब्बे के बाद में सत्तर। ये हमने सभी कोणों को लिख लिया। एक्स के बाद में नब्बे है, एक्स के बाद में ये नब्बे हैं, नब्बे के बाद में साठ, फिर नब्बे, फिर सत्तर। तो ये हमने लिख लिया यहाँ पे। अब इनकी जोड़ करते हैं और बराबर में कितना आएगा, ये बराबर में आ जाएगा इनका तीन सौ साठ, क्योंकि बाह्य कोणों की जो मापों का योग है वो तीन सौ साठ डिग्री होता है। अब इसमें क्या करेंगे, ये जो संख्या संख्या है इनको आपस में जोड़ लेंगे। तो ये एक्स तो वैसे वैसे आएगा, एक्स प्लस तो नब्बे और नब्बे कितने हो जाएंगे, एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी तो ये हो जाएंगे, और ये साठ और सत्तर कितने हो जाएंगे, ये हो जाएगा आपका एक सौ तीस, यानी कि एक सौ अस्सी और एक सौ तीस इनको जोड़ेंगे तो इनको जोड़ लेते हैं, एक सौ तीस ज़ीरो आठ और तीन ग्यारह का एक, हासिल का एक, दो और एक तीन, तो ये कितना हो जाएगा तीन सौ दस डिग्री हो जाएगा। यानी कि इन चारों की जो जोड़ है वो कितनी आएगी, तीन सौ दस डिग्री आएगी। अब बराबर में कितना है हमारा तीन सौ साठ। तो x का मान ज्ञात करने के लिए इस तीन दो तीन सौ दस को हम यहाँ से हटाएंगे, तो x बराबर ये प्लस का तीन सौ दस उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो तीन सौ साठ माइनस तीन सौ दस, तो x का मान कितना आ जाएगा तीन सौ दस में से इस एक तीन सौ दस को घटा लो तीन सौ साठ में से, ये बचेगा आपके पचास डिग्री। तो x का जो मान है वो कितना आएगा आपके पचास डिग्री आएगा। तो यहाँ पर जो मान है वो कितना आ जाएगा, वो आपका फिफ्टी डिग्री होगा। तो ये पचास डिग्री इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट अपना जो अगला सवाल है वो दूसरा सवाल है ये, एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाओं की संख्या दे रखी नौ और दूसरे सवाल में दे रखा है पंद्रह। यानी कि वो बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है जिसमें नौ भुजाएं हैं, वो समबहुभुज है। समबहुभुज है तो उसकी सभी भुजाएं बराबर होगी, सभी भुजाएं बराबर है तो उसके सभी कोण भी बराबर होंगे। तो इसमें आपको बाह्य कोण का प्रत्येक कोण ज्ञात करने के लिए इसमें क्या करना पड़ेगा, जो टोटल है बाह्य कोणों की जोड़, इसमें भुजाओं की संख्या का भाग लगा देंगे। ये प्रत्येक बाह्य कोण का सूत्र होता है। प्रत्येक बाह्य कोण का माप बराबर 360 बटे एन हो जाएगा, भुजाओं की संख्या हो जाएगी और आपका प्रत्येक बाह्य कोण आ जाएगा। तो पहला सवाल है इसमें समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है जिसकी भुजाओं की संख्या नौ है, यानी कि वो नौ भुजा वाला बहुभुज है और समबहुभुज है तो उसकी सभी भुजाएं भी क्या होगी, बराबर होगी। सभी भुजाएं बराबर है तो उसके सभी कोण भी बाह्य कोण बराबर होंगे और उसके आंतरिक कोण भी सारे सारे बराबर ही होंगे। तो सम किसी भी समबहुभुज का आपको प्रत्येक बाह्य कोण ज्ञात करना है तो उसके लिए आपको सूत्र याद रखना है। 360 डिग्री तो टोटल होते हैं बाहर के कोण और इसमें एन का भाग देना है। ये एन क्या है, जो समबहुभुज है उसमें भुजाओं की संख्या जितनी भी है उसका भाग देना है। तो 360 में ये नौ भुजाओं का आपको माप ज्ञात करना है तो एन बराबर इसमें कितना हो जाएगा, एन बराबर नौ हो जाएगा। तो प्रत्येक बाह्य कोण का माप कितना हो जाएगा, 360 डिग्री बटे एन, यानी कि 360 डिग्री और बटे में आ जाएगा आपका नौ। 360 में नौ का भाग देंगे तो नौ चौक छत्तीस, चार और जीरो का जीरो ही आ जाएगा। तो उसका जो प्रत्येक बहिष्कोण है, प्रत्येक बाह्य कोण है, उसका माप कितना हो जाएगा, वो आपके 40 डिग्री हो जाएगा। 40 को आप 9 बार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 360 डिग्री आ जाएगा। तो इसकी जो बहिष्कोण का माप है वो कितना है आपके, 40 डिग्री आया। अब इसी का आपको सवाल नंबर सेकंड करना है जिसमें समबहुभुज का प्रत्येक जो बाह्य कोण है उसका माप ज्ञात करना है और इसमें भुजाओं की संख्या 9 की जगह पे अब कितनी लेनी है आपको, 15 लेनी है। तो सेकंड में हमें एन बराबर कितना लेना है, 15 लेना है। तो ये सवाल अपने पास में एन बराबर 15, उसका प्रत्येक जो बाह्य कोण है वो ज्ञात करना है। तो प्रत्येक बाह्य कोण ज्ञात करने के लिए 360 बटा एन सूत्र लगाएंगे और एन की जगह पे कितना लिख लेंगे, 15 लिख लेंगे। तो 360 बटे पंद्रह, अब इसमें आपको 15 का भाग देना है। तो 360 में 15 का भाग देंगे तो 15 दूनी तीस, छः बचेंगे, साठ हो जाएंगे, पंद्रह चौक साठ। तो प्रत्येक बहिष्कोण का माप कितना है आपके, 24 डिग्री। तो किसी बहुभुज में अगर जो 15 भुजाएं हैं समबहुभुज में तो उसका जो प्रत्येक बहिष्कोण है वो कितना आएगा आपके, 24 डिग्री इसका आंसर आएगा।
एक सवाल आपको करना है जिसमें आपको मैं भुजाओं की संख्या दे रहा हूँ। जैसे एक सवाल आपके लिए कि आपकी जो छः भुजाएँ दे रखी हैं, कितनी भुजाएँ दे रखी हैं? छः भुजाएँ दे रखी हैं और छः भुजाओं वाले समबहुभुज के जो प्रत्येक बाह्य कोण है उसका माप आपको निकाल करके कमेंट करना है कि इसका आंसर कितना आएगा। ठीक है, हमने पंद्रह वाला देख लिया, हमने नौ वाला देख लिया, अब आपको छः वाले का उत्तर कमेंट करके बताना कि मान लो किसी समबहुभुज में छः भुजाएँ हैं तो उसका प्रत्येक बाह्य कोण का माप कितना होगा। अगर आपको ये नौ वाला और पंद्रह वाला समझ में आया तो ये छः वाले का उत्तर आप कमेंट करके बताएंगे। अगला सवाल है तीसरा हमारा, एक समबहुभुज में कितनी भुजाएं होगी यदि बाह्य कोण का माप, यानी कि उसका जो एक बाह्य कोण है उसका माप आपको दे रखा है चौबीस डिग्री। तो एक बाह्य कोण का माप कितना दे रखा है समबहुभुज का, एक बाह्य कोण, तो एक बाह्य कोण बराबर जो दे रखा है वो कितना है, वो चौबीस डिग्री। तो किसी भी समबहुभुज में एक बाह्य कोण जो होता है वो प्रत्येक बाह्य कोण होता है, यानी कि अगर एक चौबीस का है तो उसके समबहुभुज के सारे के सारे बाहर के जो कोण है वो चालीस चालीस के ही होंगे। तो आपको उसमें भुजाओं की संख्या बतानी है। तो ये चौबीस का है तो फिर उसमें सभी बाहर के चौबीस ही होंगे। तो किसी समबहुभुज का प्रत्येक जो बाह्य कोण का माप है उसका सूत्र क्या होता है, 360 डिग्री बटा एन। तो इसमें हम प्रत्येक बाह्य कोण का माप दे रखा है तो वो लिख लेंगे और हमें एन का मान ज्ञात करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, एन का मान निकालेंगे। एन का मान निकालने के लिए सूत्र लिखेंगे वही 360 बटे एन। तो ये 360 बटा एन और ये प्रत्येक बाह्य कोण का माप कितना दे रखा है, 24 दे रखा है, तो ये हो जाएगा 24। तो इसका प्रत्येक बाह्य कोण है बराबर, ये इसका आ जाएगा बराबर में 360 और बटे में आएगा आपका एन। एन का मान ज्ञात करना है तो एन को इधर ले आएंगे और चौबीस को इधर ले आएंगे, तो ये क्रॉस गुणा हो जाएगा, बटे में कुछ नहीं तो एक, तो ये हम क्रॉस गुणा कर लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा चौबीस इंटू एन बराबर तीन सौ साठ, क्योंकि हमने इसको क्रॉस गुणा कर लिया तो ये चौबीस एन से गुणा हो जाएगा तो चौबीस इंटू एन हो जाएगा। एन का मान ज्ञात करना तो चौबीस को इसके में भाग लगा देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा एन बराबर तीन सौ साठ और बटे में चौबीस। आप चाहे तो इसको बारह के पहाड़े से काट लो, जल्दी कट जाएगा। बारह दूनी चौबीस और बारह तीन छत्तीस, तो इसको हम बारह के पहाड़े से काट लेंगे। एन बराबर बारह तीन छत्तीस यानी कि तीस बार कटेगा और चौबीस कटेंगे दो बार, बारह दूनी चौबीस। तो एन का जो मान है वो कितना आ जाएगा आपके, दो का भाग तीस में देंगे पंद्रह आ जाएगा। तो अभी हमने आ, सवाल किया था ऊपर दूसरा सवाल जिसमें एन बराबर पंद्रह था तो उसका प्रत्येक बाह्य कोण कितना आया, चौबीस आया था। अब आपको इसमें उन्होंने एक बाह्य कोण दे दिया चौबीस डिग्री और हमें बताना था इसमें कि इसमें भुजाओं की संख्या कितनी है, तो वो कितनी आ जाएगी आपके पंद्रह भुजाएँ आ जाएगी। तो ऐसे आपको सवाल नंबर तीन सॉल्व करना है।
अगला सवाल है सवाल नंबर चार, एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण एक सौ पैंसठ डिग्री है। इसको हम अंतःकोण वाले सूत्र से भी ज्ञात कर सकते हैं और सीधा अभी जो हम बाह्य कोण वाले सूत्र से हम सोल्व कर रहे हैं उस सूत्र से भी इसको ज्ञात कर सकते हैं। इसमें भुजाओं की संख्या ज्ञात करनी है तो इस अंतःकोण से, ये जो एक सौ पैंसठ डिग्री इसका अंतःकोण दे रखा है, इससे इसका हम बाह्य कोण ज्ञात करेंगे। जैसे कोई सी भी आपको आकृति दे रखी है, त्रिभुज है, उसके अंदर के कोण और बाहर के कोण, अंतःकोण और बाहर के कोण की जो जोड़ होती है वो 180 डिग्री के बराबर होती है। यानी कि अंदर का कोण अगर एक सौ पैंसठ डिग्री है तो बाहर का कोण ज्ञात करने के लिए 180 में से इसे एक सौ पैंसठ को घटा देंगे तो इसका प्रत्येक बाह्य कोण आ जाएगा। तो 180 में से एक सौ पैंसठ को घटा लेंगे तो कितना बचेगा, ये 10 में से 5 गए तो 5 और 7 में से एक जाएगा, 6 जाएगा तो आपके एक बचेगा। तो कितना डिग्री है, प्रत्येक बाह्य कोण कितना है, 15 डिग्री का है। तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना आया, 15 डिग्री का। अब बाह्य कोण आ गया तो फिर इसमें हम भुजाओं की संख्या भी ज्ञात कर लेंगे। तो इसको हम अभी तक जो सोल्व कर रहे हैं उसी से हम इसको निकालते हैं। तो भुजाओं की संख्या इसमें ज्ञात करनी है, इसका प्रत्येक जो अंतःकोण वो हमें दे रखा है, तो उसमें क्या दे रखा है, प्रत्येक अंतःकोण, प्रत्येक अंतःकोण का माप कितना है, प्रत्येक अंतःकोण का माप बराबर एक सौ पैंसठ डिग्री। प्रत्येक अंतःकोण का माप एक सौ पैंसठ डिग्री है। अब इसमें हमें बाह्य कोण को ज्ञात करना है, तो किसी बहुभुज का अंतःकोण प्लस बाह्य कोण बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो बहुभुज का अंतःकोण, अंतःकोण प्लस बाह्य कोण, अंतःकोण प्लस बाह्य कोण बराबर कितना आता है, 180 डिग्री। अंतःकोण का मान तो दे रखा है एक सौ पैंसठ, तो यहाँ लिखेंगे हम एक सौ पैंसठ प्लस यहाँ लिखेंगे हम बाह्य कोण। तो अंतःकोण और बाह्य कोण बराबर 180। बाह्य कोण का मान ज्ञात कर लेते हैं तो 180 इसमें से घटा लेंगे, तो बाह्य कोण बराबर 180 माइनस एक सौ पैंसठ, इसको हम घटा लेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपके 15 डिग्री। तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना आ गया, प्रत्येक बाह्य कोण बराबर 15 डिग्री। अब प्रत्येक बाह्य कोण बराबर 15 डिग्री है तो फिर हम इसके भुजाओं की संख्या ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर हम ज्ञात करेंगे बहुभुज में भुजाओं की संख्या। बहुभुज, बहुभुज में भुजाओं की संख्या, समबहुभुज में भुजाओं की संख्या, समबहुभुज में भुजाओं की संख्या बराबर इसका सूत्र होता है, जो टोटल बाह्य कोण है वो कितना है? 360 डिग्री, और फिर इसमें हम क्या करेंगे, एक बाह्य कोण का भाग दे देंगे। तो प्रत्येक बाह्य कोण का, प्रत्येक बाह्य कोण इसका हम इसमें भाग दे देंगे। तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना है इसका, 15 डिग्री है। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो तीन सौ साठ में पंद्रह का भाग दे देंगे, तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह, इससे क्या होगा, भुजाओं की संख्या आ जाएगी। तो हम इसको भाग लगा के देख लेते हैं, पंद्रह का भाग देंगे, छत्तीस में पंद्रह दूनी तीस, दो बार जाएगा और बचेंगे छः, पंद्रह चौक साठ। तो भुजाओं की संख्या कितनी आ जाएगी, ये एन बराबर कितना आ जाएगा इसमें आपके चौबीस आ जाएगा। तो एन बराबर चौबीस है तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना आएगा, पंद्रह डिग्री। और ऐसे ही आपको बाह्य कोण देके अंतःकोण पूछे तो इसमें हम क्या करेंगे, एक सौ अस्सी में से पंद्रह घटा लेंगे तो हमारा बाह्य कोण पंद्रह है, तो फिर अंतःकोण कितना हो जाएगा, एक सौ पैंसठ हो जाएगा। तो हमने इसमें बाह्य कोण ज्ञात करना था पहले और फिर इसमें भुजाओं की संख्या ज्ञात करनी है। तो प्रत्येक अंतःकोण एक सौ पैंसठ डिग्री है, अंतःकोण और बाह्य कोण की जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री होती है और एक सौ पैंसठ और बाह्य कोण को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री आता है। तो एक सौ पैंसठ इसमें से घटा लेंगे तो हमारा बाह्य कोण आ जाएगा, कितना आया वो हमारा पंद्रह डिग्री। अब भुजाओं की संख्या ज्ञात करने के लिए तीन सौ साठ में प्रत्येक बाह्य कोण का भाग लगाएंगे तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह आएगा। तो तीन सौ साठ में पंद्रह का भाग देंगे तो भुजाओं की संख्या आ जाएगी इसमें चौबीस। क्वेश्चन नंबर पाँच, ऐसा क्या ऐसा समबहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप बाईस डिग्री है? तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, अगर इसमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप अगर बाईस डिग्री है तो इसमें बाईस का भाग तीन सौ साठ में पूरा पूरा जाएगा। लेकिन ऐसा कोई समबहुभुज संभव नहीं है जिसमें तीन सौ साठ में बाईस का भाग देंगे और पूरा पूरा जाएगा। तो इसमें लिखेंगे हम इसमें नहीं। नेक्स्ट है फिर इसमें क्या यह भी यह किसी भी समबहुभुज का अंतःकोण हो सकता है, उसमें भी होगा नहीं। छठा सवाल है, किसी समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है और क्यों? तो सबसे कम भुजाओं वाला जो बहुभुज है वो कम से कम भुजा होती है तीन, तो एन बराबर होता है तीन। तीन भुजाओं वाला यानी कि त्रिभुज होता है वो सबसे कम भुजाओं वाला बहुभुज होगा, तो उसके कम से कम जो कितने का अंतःकोण संभव है और कितने का वो बहिष्कोण संभव है। तो त्रिभुज के तीनों कोणों की जो जोड़ होती है वो एक सौ अस्सी डिग्री होती है, तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। तो अंतःकोण, सभी अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री, तो प्रत्येक अंतःकोण कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी में तीन का भाग दे देंगे।
तो त्रिभुज के तीनों कोणों की जोड़, त्रिभुज के तीनों कोणों की जोड़, कोणों का योग कितना होता है? कोणों का योग बराबर होता है ये तीन सौ एक सौ अस्सी डिग्री। अब तीन भुजा हैं तो प्रत्येक अंतःकोण कितने का होगा? प्रत्येक अंतः कोण बराबर ये हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी बटे तीन बराबर में कितना आ जाएगा आपके साठ डिग्री। प्रत्येक अंतःकोण का मान कितना आ जाएगा? साठ डिग्री। तो कम से कम जो भुजाओं वाला बहुभुज है वो त्रिभुज है, इसका प्रत्येक जो अंतःकोण का मान है वो कितना संभव है? वो साठ संभव है। साठ से कम संभव नहीं है क्योंकि सबसे कम भुजा त्रिभुज की होती है और इससे और कम भुजा वाला कोई बहुभुज नहीं होता है। तो इसमें प्रत्येक अंतःकोण का जो मान है कम से कम कितना हो जाएगा? वो साठ डिग्री हो जाएगा। बी है इसका, किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है? तो बाह्य कोण ज्ञात करने के लिए तो हम क्या करेंगे, एक सौ अस्सी में से साठ को घटा लेंगे। अधिक से अधिक, अधिक से अधिक बाह्य कोण बराबर क्या हो जाएगा, क्योंकि अंतःकोण ही साठ डिग्री है तो बाह्य कोण ज्ञात करने के लिए एक सौ अस्सी में से हम क्या करेंगे, साठ को घटा लेंगे तो जो बचेगा वो एक सौ बीस डिग्री बचेगा। तो अधिक से अधिक बाह्य कोण कितना हो सकता है, एक सौ बीस डिग्री का हो सकता है, इससे कोई बाह्य कोण ज़्यादा नहीं होगा। और कम से कम अधिक कम से कम कितने डिग्री का वो बाह्य कोण ये अंतःकोण हो सकता है तो वो साठ डिग्री होगा। तो इस प्रकार से आपको सभी सवालों को सोल्व करना है और कोई भी सवाल में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना और एक क्वेश्चन का उत्तर आप कमेंट करके बताना है कि चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग कितना होता है और चतुर्भुज के चारों बहिष्कोणों का योग कितना होता है, कमेंट करके बताना है। और ऐसी कौन सा बहुभुज है जिसके अंतःकोणों का योग और बाह्य कोणों का योग हमेशा बराबर होता है। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके ऐप को डाउनलोड कर लेना, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लेना।